सोभे गाइज कैसे हो आप सभी लोग अच्छे होंगे और गाइज आज इस बाइक के साथ मैं फिर से रैपडो में जा रहा हूँ जैसे कि मैं पहले भी इसके उपर एक वीडियो बना चुका हूँ रैपडो मे लेकर इस बाइक को लेकिन गाइज उस बीडियो में मैं आपको अर्णिंग नहीं दिखाया था कि मैंने कितना अर्णिंग किया और मेरा कितना बचत हुआ तो उसी वीडियो के कमेंट में आप लोगों का काफी ज्यादा डिमांड था कि भाई इस बाइक से दुबारा रैपिडो करो और काम करो कि भाई टोटल कितना अर्णिंग होता है और इस बाइक के साथ कितना बचत होता है तो बहुत इंट्रेश्टिंग होगा वीडियो और कस्टो का क्या रियक्शन आता भाई आज गपा दूसरा दिन है on duty तो आप देख सकते हो अभी off duty है और आज का रनिंग है वो विल्कुल जीरो है तो अभी मैं यहां से on duty आ गया हूं तो मोबाइल holder में लगा लेता हूं अपना मोबाइल तो अभी आप देख सकते हो 677 km मेरा बाइक चला हुआ है तो इसको मैं जीरो कर देता हूं ठीक है तो यहां पर आप देख सकते हो कि आज का trip बिल्कुल जीरो हो चुका है तो गाईज देख सकते हो पहला राइड आज का मुझे मिल गया जैसे कि मैं आपको बताता है रहता हूं कि चंडी गर में रैपटो का बहुत ज्यादा डिमांड है जब भी मैं लॉग इन करता हूं तो साथ के साथ राइड आ गया तो भाई पहला राइड मिल चुका है तो चलते हैं उसको भाई पिक अप करन अतना भी अर्णिंग होगा मैं आपको बताऊंगा और मेरा बाइक कितना किलिमेटर चलता है मेरा बचत कितना होता है सारा पेट्रॉल का खर्चा निकाल के ठीक है ना तो मुझे लगता है ना लुकेशन जो इसका कस्टेमर का है वो हाउसिंग बोर्ड का हाउसिंग सब्सक्राइब कर यहां लुके तो भी अलुके ना यहां पर बैठ जाना कि इस पाट्री यहां यहां पर देखे जाना कि पटशांगा कि आपकर लो मुझे मुझे पकर बैठ जाओ अरामसे यहां पर बंस प्टा कि नहीं नहीं सौरी आगे रख लो आगे रख लो मैं अराम से ले चलूँगा आपको अराम से बस बस मेरे कंदे पर हाथ रख लिजिए आप चले ना तो फिर से दूसरा राइड मुझे यहीं से मिल गया अभी-अभी मैंने इस राइड को कंप्लीट किया चलो इसको भी पिक अप करते हैं और इसका भी वन पॉइंट एट किलोमेटर पिक अप है तो भाई पहला राइड कंप्लीट कर दिया और भाई इस भाईया को ना बैठने में थोरा से दिक्कत हो रहा था तो इसने मुझे मुझे मना कर दिया था कि रहने दो कि मैं दूसरा राइड को कर लूँगा तो फिर या फिर मैंने रिक्वेस्ट किया तो फिर उन्होंने मतलब जहां पर मैं पैर रख रहा हूं ना मतलब वहीं पर पैर रखके चला थोड़ा मोटा था ना तो इस वाई से दिक्कत हो गई थी तो यार मतलब पीछे जो बैठता तो कंप्लीट कर दिया तो दूसरा को भी चलते हैं पीकप करने कोशिश करूंगा कि भाई कोई भी कस्टमर मुझे गलत फीडवेक ना दे नहीं तो भाई मेरा रैपडो का आईडी जो है ना कंपनी सस्पेंड कर देगा क्योंकि रैपडो के आईडी में मेरा पुराना वाल फोट्व कर देगा सिदसे हैं हुआ है है कि हमेथ अब भी मैं ने दूसरा राइड भाई को थ्वरा सा एक Помप्लीट किया एयर फोर्स का एक्जाम तभी Hierका तो वहाँ पर मैंने कंप्लीट कर दिया और थोरा साग्याने के बाद मैं भी yale ने बोले थोरा से मुझे जल्दी जाना एक्जाम में लेट हो जांगा नहीं तो तो मुझे उसका राइड वहीं पर कंप्लीर करना पड़ा तो complete करके मैं offline आ गया था और अभी दोवारा से मैं online आ चुका हूँ ठीक है बागी चलते चलते बात करते हैं तो पहला राइड चंडिगर से पंचकुला लेकर आया और पंचकुला से भाई दोवारा जिरकपूर होते हुए मैं मोहाली के साइड आ गया हूँ और भाई जिरकपूर में इतना खतरनाव ट्राफिक लगा हुआ था ना और गलती से भी अगर साम के टाइम मुहां की राइड आ गया तो भाई काफी ज्यादा टाइम नुक्सान होता वहां पर और कुछ लोग राइड भी गैंसल कर देते हैं उसको लगता कि पतन यार मैं कहा हूं कितना दिर आओंगा नहीं तो भाई बात करते करते फिर से राइड आ गया और मुझे सुनाई भी नहीं दिया तो मैं नीचे देखा तो पता चला कि यार राइड आ चुका है और मेरे न मतलब मैंने थोड़ा आवाज कम किया था तो भोलिया मैं भी तेज बहा दिया थ पेनल्टी भी लगा देगा हाई स्पीट के बज़े से और बार बार इस तरह से करते रहूं तो भाई कंपनी मेरा आईडी भी टर्मिनेट कर देगा तो इसलिए मैंने भाई को भोला कि आपका राइड में वहीं पर कंप्लीट कर देता हूं उसके बार में आपको लिए चलत है ओ या रोड देखर वाई कैसी है गारी सीधा से चल भी नहीं रही है ओटी भी बता दो कि भाई ये तीन किलोमेटर का राइड है अच्छा जाएंगी नहीं दीजिए तो भाई इस राइड की जग मुझे पार्सल मिला है ठीक है तो यह लंच बॉक्स है वही उसको देना है और भाई अभी हाथ में लटका कर ले जाना पर रहा इसको क्योंकि बैग तो मैं लाया नहीं हूं और बैग लाओंगा तो भाई काम भी नहीं होगा क्योंकि पीछे ब तो गाइज मैं अभी आया था भाई 43 बस टेंड जो कि यह बैक साइड है तो यहाँ पर मैंने भी उस राइड को कंप्लीट किया वो राइड ना 15 किलोमेटर का था जिरखपूर से 43 बस टेंड लेकर आया और 15 किलोमेटर का मुझे मिला 116 रुपय आप देख सकते हो ठीक है क सिनड है गए जो मिला था ना वो भी मतलब 11 किलोमेटर करेठ था तो मुझे 120 सुर्प्यास बेखाई नीं दिये था और पहला मिला तो मतलब present अ ANY तक और प्रेलख मैंत इसका बहुत कम डिस्टेंस है यार 350 मिटर है एक मिनट दिखा रहा मुझे ऐसे ऐसा पिक अपम लेना तब तो भाई मज़ा भी आता बाइक ज्यादा चलता भी नहीं है ठीक है थेंक्यू कि अब कि अब इस पर पैर रखके बैड जाना भी हो कि भाई अभी जिसको में पिक अपकर दीन के लिए आया ना तो यहां पर पहुंच गया तो उसने गलत अडाल दिया था ठीक है तो फिर मैंने कॉल पर बात किया दो उसने करने के लिए बहुटा था तो मैंने वुल हकशा करद हो फिर मतलब बात हुई कि लुकेशन वो मुझे भेज़ेगा लेकिन उसने लुकेशन भेजा नहीं उसके बदले में उसने राइड ही कैंसल कर दिया मैं यहीं पर अभी बेट कर रहा था और यार अभी मुझे मात्र चार रूपय कैंसिलेशन चार्ज मिला यार उस दिन तो बार टूवेक राइड आते रहेगा टाइम में भी भाई पांच बज कर छे मिनट हो रहा है रहा है रहमन के नाम से ना और टी भी बता दो आप हेलमेट मैं लो है तो तो क्या चीज निया इसको में ले कैसे जाओंगो दिखका तो यह है ना मिरे पास यह बांदेने के लिए नही नहीं हो रहा है तो अब मैं क्या करता हूं भाई उससे भी ने कैंसल हो रहा है और मेरे से भी नहीं हो रहा है तो ऐसा करता हो ना ओटी पी तो इसका डाली लिया हूं थोरा सा आगे जाता हूं यहां से और राइट को कंप्लीट कर देता हूं ठीक है वैसे मेरा बॉलेट प्रटलब कट जाएगा कमी से नभी देखना अगर कोई समान भान भेजना है तो यार रैप लोगे तो पोटर बुक करना चाहिए क्योंकि पोटर बाले के पास भाई उसको पता है कि मुझे समान नीपार्सल करना तो पोटर वाला जो भी होता है भाई वह अपना सारा समान ले 24 कृटल मीटर कर था आर देखो यहां पर 25 कृलो मीटर हो गया विर राइट तो बहुत अच्छा था यार है लंबाएर च्योंड के आसपास तो अरनिंग होता तो अभी में वहां से एक किलोमीटर में अगे हाँ आग Alexandra करो के होता है नहीं गले वा सोग गया तो एक किलूमेटर आया तो देखो एक कस्टमर से 21 रुपया लेने का उसन है तो अब भो तो देगा नहीं मुझे कि इससे अच्छा मैं ही कर देता हूं यार कि वह कंपटीट तो हो गया ना तो से भी नहीं हो रहा था उससे भी भी आया 2-3 km लेने के लिए तो अभी टाइम सामके भाई 6 बज गया है और अभी मैंने थोरे देर के लिए ब्रेक लिया था क्योंकि भूग लग गया था तो उसके बाद अभी जा रहा हूं में भाई राइट को पिक अप करने के लिए कि अधो और टाइम अभी 9 बज कर 6 मिनट हो गया है तो अभी टाइम आप देख सकते हो भाई 10 बज कर 4 मिनट हो गया है तो अब मैं आपको अर्णिंग दिखा देता हूं पहले मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग अन कर लेता हूं ताकि आपको प्रोपर दिखाए दे ठीक है तो मैं रैपड मैं रूट बुकिंग लगा दिया है ताकि मेरे घर के तरफ का जो भी राइड आएगा तो मुझे आएगा तो इसलिए अभी मतलब माई रूट बुकिंग लगाया हुआ है और मतलब on duty भी है तो मैं इसको अभी ऐसे रहने देता हूं तो अर्णिंग तो मैंने आपको दिख दो बज़े से लेकर दाट के दस बज तक मैंने काम किया तो टोटल आठ घंटा हो गया मुझे काम करते हुए और आठ घंटे की जो अर्निंग हुआ वह सात्सो चोरासी रूपिया तो अर्निंग तो मैंने आपको पता ही दिया कि आठ आठ घंटे में 784 रूपिया मोटा तरह से अर्णिंग होता रहता है और मेरा बाइक भाई 133 किलो मिटर चला वैसे तो अभी मैं खाली खाली जा रहा हूं यहां से 10-12 किलो मिटर है तो बुकिंग आ गई तो ठीक है ने तो 10-12 मतलब ऐसे समझ लो ना कि भाई देर सो मोटा मोटी आप आप कितना बैरेंटर होगा आपका अभाई कीतना दिता है वयसे जब मैंने इसका अभरेज चेक किया था ना 53 km माइलेज दिया था आप 50 ही समझ लो तो 50 km एबरेज के इसाफ से तो भाई 300 रुपय का तो मेरा पेटरॉल ही खर्चा हो गया तो 800 रुपया में आप 300 माइनस कर दो तो 500 रुपया बच गया यानि कि भाई 8 घंटा में पेटरॉल निकालने के बाद मेरा 500 रुपया बचत दिखाओ और सब कुछ बताओ कि बाई कितना किलिमेटर चला और कितना पेटरॉल खर्चा हुआ और आज जितना टिपस मुझे मिला ना इतना टिपस पहले कभी नहीं मिला था क्योंकि पहले मेरे पास वही पुरानी वाली बाइक थी और आज इस बाइक को लेकर आया हूं तो मैं लगभग आपको अंदाजा से बताता हूं कि भाई डेर सौ के आसपास मतलब मुझे टिपस मिला किसी का साथ रुपया किसी का सत्तर रुपया पेमेंट होता था वो लोग सो रुपया देता था तो ऐसे बोल देता था कि रख लो कोई बात नहीं तो चलता हूं भाई एक अच्छा क्वालिटी का गलब जुलूंगा अभी यूटूब का पेमेंट आया नहीं है वैसे तो बाइस्तारी को ही रिलीज कर देता है लेकिन भाई बैंक वला है न वो कुछ मतलब दो-चार दिन ले लेता है मतलब एकाउंट में पैसा भेजने में ठीक है तो अभी त और ऐसा ही चमकती है जरा सब यह स्क्रेच आ गया ना तो भाई मतलब बहुत ही वेकार लगता है और लेमिनेशन के साथ भाई थोड़ा बाइक में कुछ मोटीफाइड भी करेंगे ताकि देखने में थोड़ा सा अच्छा लगे और पिछले वीडियो में जैसे कि आप सभी भाई ने कमेंट किया थे कि भाई इस टाफिक पर वीडियो बनाओ तो भाई जरूर बनाओंगा लेकिन आज मैं इसलिए रैपिडो पर बनाया हो कि भाई इस चीज का बहुत ज्यादा डिमांड था इस वीडियो का ठीक है तो टैंसन नहीं लेना भाई सभी टाफिक पर वी बाइ